ओम नमेश्रिवाई हर हर महादेव जेशू शंबो दोस्तों आप सभी का चनल में बहुत स्वागत है आपकी बुद्धी किस व्यक्ति ने बान दिये है आपका किसी काम को करने में मन नहीं लगता आपका दिमाग कुछ भी चीजे सोश नहीं पा रहा है बस वो एक ही जगा एक ही नकारत्मकता में बहुत डुबा हुआ है उसे बहुत डर लग रहा है उसे बहुत भै लग रहा है मन किसी भी काम को करने में बिलकुल भी नहीं लग रहा है हम थोड़ा तो कोशिश कर रहे हैं एक दम हम सुन नहीं हो चुके हैं जो चीज़ से बहुत बहतर लगती थी अब वो खराब लगने लगी है ऐसा लगता है कि किसी चीज़ से हमारा मन उठ गया है कुछ निगारत्म, कुछ बुरा हमारे दिमाग में चल रहा है तो बुद्धी अगर किसी व्यक्ति ने बान दी है या हमारी बुद्धी जब काम नहीं कर रही है हम जो निर्णे ले रहे हैं, वो निर्णे सही नहीं हो रहे है हम गलत दिसिजनों की ओर जा रहे है हम गलत तरीकों की तरफ जा रहे है हमारा जीवन पूरी तरह से गलत ट्रेक पे जा चुका है तब ये मन में प्रशन उठता है कि कहीं किसी वेक्टी ने हमारी बुद्धी बांध तो नहीं दिये अगर किसी ने आपके बुद्धी बांध दी है तो उसे समझने क्या हो शεक्ता है उसके लिए क्या संक्याते इस वीडियो में हम बहुते बात करेंगे से दूसरा ये कि अगर किसी वक्ती द्वारा इस तरह की चीज़े हो चुकी है तो कैसे इस से हमें बाहर निकलना है क्योंकि हमारा मूल उद्देश तो इस परिशानी से बाहर निकलना है तो जब कभी भी आप किसी काम में बार बार करने के बाद सफलता ना मिल पाना चीजों को लेकर बहुत effort लगाने के बाद भी परिणाम ना मिल पाना चीजे बहुत नकारतमक जाना जो लोग हैं वो बार-बार धोका देना हम बहुत जल जिन पर विश्वास कर रहे हैं वो लोग हमें धोका दे रहे हैं हमारे साथ ऐसी situation है हो रही है कि कोई अपना नहीं है बुद्धी न तो विवेक से कोई decision ले पारी ना कुछ समझ पारी सब चीजे देखने के बावजूद भी हम सही नहीं देख पार है जब कभी भी ऐसी परिस्थिती किसी भी जातक की जीवन में होती है है तब बहुत हद तक जो चीजे में आपके साथ साथ जहकरों उन्हें समझने के आउशकता है इस तरह की परिस्थिती में बहुत सारे ग्रहों का हाथ होता है हम किसी भी एक ग्रहों को परियूती अगर हो जाते है तो उस वजह से भी इस तरह की जो परिणाम आमारे जीवन में दिखाई देते हैं खेर यह आप अपने निजी कुंडली की बात है आपकी व्यक्तिगत कुंडली की बात है पर अगर इसी परिस्थितिया आपके साथ है और आप इससे बाहर निकल अगर आपके साथ है तो आप एक बार हमसे कंसल्ड भी कर सकते हैं उसका फीस और शुलक लागो है दोस्तों जो हमसे आपकी मदद होपाई कि जरूर आपकी करेंगे ऐसी परिस्थिति हैं तो आपको दो-चार चीज़ों पर फोकस करना है सबसे पहली बात है दो से तीन करना मोनवरत शुरू करना होगा मोनवरत करने का तरीका ऐसा है कि अप अपने सांत होकर अपने गुरु मंत्र का जब करें नहीं गुरु मंत्र तो नमश्यवाई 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 का मन में जाप करें और पूरा ध्यान अपने नमश्यवाई के जब पर होना चा खुद ने create करके रखिए, जब हमें सभलता नहीं मिलती तो हम खुद बहुत negative हो जाती है, हम खुद एक energy का hub है, तो negative energy अगर हम produce करेंगे, तो इर्द इर्द हमारे ही होगी, इसलिए जितना हो सके, बजरंग बान का part करें, सुभा दो बार करें, शाम को दो बार करें, उससे ब आपको बहुत impact मिलेगा, चोथा प्रयोग यहावी महत्पून है, कि जो दिव्यांग है, या उनका आस्रम हो, या कोई दिव्यांग की व्यक्ति हो, उनकी आप मदद करें, और रही बात बुद्धी, आपकी कोई व्यक्ति बुद्धी नहीं बान सकते, हम केवल हमारी चाते,